बच्चो आज हम पढ़ेंगे कक्सा आठ सामाजी का ध्यान के अंतरगैत संसादन और विकास विशे का पहला पार्ट संसादन हम आपको बताएंगे इस पार्ट से सम्मंदित प्रशनों के उत्तर लेकिन उससे पहले आईए देख लेते हैं एक जलक इस पार्ट की ताकि आपको पूरा पार्ट अच्छे से समझा जाए और यहाँ पर इस पार्ट में क्या कुछ बताए गया है आप इसे अच्छे से समझ स पड़े और आप चाहे तो इस पार्ट को यहाँ से पढ़ सकते हैं बच्छों चाहे अपनी पार्ट पुस्तक से लेकिन एक बार पार्ट को अवसे पढ़ ले तो देख रहे न आप यहाँ पर यह आपका पहला पार्ट और फार्ट का नाम क्या है संसादन इसके बाद बच् चलिए शुरू कर लेते हैं इस पार से संबंदित प्रस्णों के उत्तर अब्यास प्रस्ण उत्तर में तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहला प्रस्ण आपका निमलिकित प्रस्णों के उत्तर दीजिए यहाँ पर आपके लिए कुछ प्रस्ण दिये हुए और उनके उतर आपको लिखने हैं पहला प्रस्ण है बच्चो पृतिवी पायर संसादन आसमान रूप से क्यों बित्रित हैं तो उतर क्या लखेंगे उतर इस प्रकार से लखेंगे आप प्राकर्तिक संसादनों का वित्रेण भू आकर्तियों जलवायू उंचाई बनस्पति जैसे अनेक बौतिक कारकों पर निर्वर करता है पृतिवी पैर इन कारकों में विभिनता होने के कारण संसादनों का वित्रेण असमान है ठीक है न तो इस प्रकार से आप अपने इस प्रस्ण का उत्तर लिख सकते हैं अगला प्रस्ण है बच्चों दूसरा प्रस्ण संसादन सरक्षन क्या है तो यहाँ पर क्या उत्तर लिखेंगे आप उत्तर लिखेंगे आप संसादनों का सतरकता तथा बुद्धिमता पूर्वैक उपियोग करना और उन्हें नवीनी करन के लिए समय देना संसादन सरक्षन कहलाता है देख रहें आप तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिखें इसके बाद तीसरा प्र Mayo आता है आपका और इसमें पूछा है मानव संसादन मैतोपूर्ण क्यों है तो क्यों है बच्यों आपने पार्ट में पढ़ा होगा उत्तर लिखेंगे मानव संसादन इसलिए मैतोपूर्ण है क्योंकि मनिशकी योग्यताएं ही बहुतिक पदार्थों को मुल्यवान संसाधन बनाने में सायता करती है तो इस प्रकार से आप जो अपने इस तीसरी प्रस्ण का या थार्ड प्रस्ण का उत्तर लिख सकते हैं अगला प्रस्ण है बच्चों सतत पोशनिय विकास क्या है तो क्या है सतत पोशनिय विकास उत्तर लिखेंगे संसाधनों का साउधानी पूरबग उपियोग ताकि न केवल बरतमान पीडी ही नहीं अपितु बावी पीडियों की आऊ सकता हैं भी पूरी होती रहें क्या कहलाता है सतत पोशनिय विकास ठीक है न तो इस प्रकार से आप अपने इस प्रस्ण का उत्तर लिखेंगे बात करते हैं यहाँ पर दूसरा प्रस्ण शुरू होता है सही उत्तर पर निसान लगाईए तो आपने सही उत्तर पर क्या करना है सही का चिन लगाना है आप द तो उत्तर क्या लखेंगे आप मातरा और यहां पर जो है प्रुश्य का चिन लगा सकते हैं इसके बाद अगला प्रस्ण है सेकेंड वाला निमलिकित में से कौन सा मानभ निर्मित संसाधन है यहां पर आपके लिए तीन Protects होगे और मानभ निर्मित संसाधन लिखना अपने त देख रहे ना आप तीनों औप्पिसन कैंसर उपचार की उस्दियां, जहरने का जल और ऊष्ण कटिवन दिया, उन. तो यहां पर जो है, इन तीनों में से कौन सा सही है बच्चो? मानम निर्मित कौन सा है? कैंसर उपचार की उसदियां. देख रहें न आप उत्तर में तो इस पे आप सही का चिन लगा सकते हैं इसके बाद अगला प्रसनात है थर्ड प्रसनात है कथन पूरा कीजिए जैव संसादन और यहाँ पर तीन ओप्सन आपके लिए जीव जनतों से व्यूत्पन, मनुश्यों द्वारा निर्मित या निर्जीव वहस्तियों से व्यूत्पन तो यहाँ पर तीनों में से कौनसा सही ओप्सन होगा बच्यों याद रखेंगे कैवाला सही है जीव जनतों से व्यूत्पन तो आप यहां पर जुए सही काचिन लगाएं इसके वाद अगला प्रस्न है तीसरा निम लिखित में अंतर इस्पस्ट कीजिए तो यहां पर आपने अंतर इस्पस्ट करना है संभाव्य और वास्तविक संसादन में और अगला है सर्व्यापक और अस्तानिक संसादन में आप ध्यान देंगे उत्तर में लिखेंगे संभाब्य और वास्तविक संसादन और एडिंग डालके यहाँ पर एक ऐसी टेबल बनाएंगे बच्चो इसी प्रकार बनाएं इसके दो पार्ट करें और सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे संभाब्य संसादन और वास्तविक संसादन और उसके बाद नमबर एक लिखेंगे वे संसादन जिनकी संपूर्ण मात्रा ग्यात नहीं हो सकी है और इदर लखेंगे जिन संसादनों की मात्रा ग्यांत होती है फिर लखेंगे second वाला point लखेंगे इन संसादनों का बर्टमाद में उपियोग नहीं किया जा रहा है परन्तों बाविशे में इनका उपियोग किया जा सकता है उधारन के लिए लद्दाग में पाया गया यूरेनियम और यहाँ पर वास्तविक संसादन में लिखेंगे इन संसादनों का बर्तमान में उप्यों किया जा रहा है उधारन के लिए कोईला, खनेज और तेलितियादी ठीक है न, तो इस परकार से आप इन दोनों में अंतर बता सकते हैं संबाब्य और वास्तविक संसादन में इसी में जो है सर्वियापक और अस्तानिक में भी आपने अंतर बताना था तो इस परकार से लिखेंगे सर्वियापक और अस्तानिक संसादन में क्या अंतर है प्रकास इत्यादी यह सभी जगे पाए जाते हैं और अस्थानिक में क्या लिखेंगे आप जो संसादन कुछ निश्चित अस्थानों पर ही पाए जाते हैं अस्थानिक कहलाते हैं जैसे तामबा लोएस्क आदी यह जो है कुछ निश्चित अस्थानों पर ही पाए जाते हैं जानते हैं ने कि ख़दानों से मिलते हैं यह सब चीजें तो आप इस्त प्रकार से इनमें अंतर बता सकते हैं इसके बाद बच्चों चोथा प्रस्णात आपका यहाँ पर ध्यान देंगे क्रिया कलाप से सम्मibl geral ते है यहाँ पर यहाँ पर आपने ध्यान से देखना है और आपने इनके उतर भी लिखने आपने जैसे यहाँ पर लिखा है रहीमन पानी राखिये बिन पानी सबसून पानी गए न उबरे मोती मानस चून तो आपने हिंदी में ही पढ़ी होगी एक कविता और रहीम के दोहे में आपको मिला होगा इसी प्रकार से रहीमन पानी राकिये बिन पानी सबसून पानी गए नूबरे मोती मानस्चून तो यहाँ पर क्या लिखा है यहाँ पर आप ध्यान देंगे यह पंक्तियां अकवर के दरवार के नौरतनों में से एक कवी अब्दुलरहीम खान खाना द्वारा लिखी गई थी किसके द्वारा लिखे गई थी अब्दुलरहीम खान खाना के द्वारा कभी किस प्रकार के संसादन की और संकेत कर रहा है इस संसादन के समापत हो जाने पर क्या होगा इसे सौ सब्दों में लिखिए तो ध्यान दे बच्चो किस संसादन के बारे में बात की जा रही है यहाँ पर पानी के बारे में किस के बारे में बात की जा रही है पानी के बारे में तो यहाँ पर उत्तर क्या लेखेंगे चलिए आपको बता जिते हैं उत्तर में लेखेंगे आप कभी इसमें नवीनी करण संसादन जल की ओर संकेत कर रहा है जल का मतलब पानी होता है ना प्रियावाची सब्द में जल के समाप्त हो जाने के प्रवाव कुछ इस प्रकार होंगे और सौ सब्दों में आप कैसे लिखेंगे नमबर एक जल संचरन की क्रिया समाप्त हो जाएगी नमबर दो जीव जन्तु पानी की कमी के कारण धीरे धीरे समाप्त होने लगेंगे नमबर तीसरा पृतिवी पर लोगों को सुखे की समस्या का सामना करना पड़ेगा नमबर चार समुद्री मार्ग समाप्त हो जाएगे नमबर पांस पृतिवी का तापमान तेजी से बढ़ने लगेगा नमबर छे किर्शी परक्रिया समभव नहीं हो पाएगी नमबर साथ कोई उद्योग नजर नहीं आएगा नमबर आठ वाँ लिखेंगे समुद्र में रहने वाले सभी जीव जन्तु मर जाएगे पानी के समाप्त होने कारत है पृतिवी पर से जीवन का समाप्त हो जाना या पृतिवी पर से जीवन समाप्त हो जाएगा समद्रे राप बिना पानी के हम और आप या कोई भी जीव जन्तू जीवित नहीं रह सकते तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं आगे बात करते हैं बच्चों आओ खेले में यहाँ पर ध्यान देंगे आप जो आपकी पास प्रस्ण है और यहाँ पर जो एक सबसे पहले पहला प्रस्ण आप देख सकते हैं सोचिए कि आप प्राग एतिहासिकाल में एक उचे हवादार पठार पर रहते हैं जानते हैं आप प्रागेति हासिकाल में जब मनुशे बठकता रहता था इधर जंगलों में पहाडों पर बठकता था तो उसी टाइम की बात की जा रहे हैं कि मान लो कि आप प्रागेति हासिकाल में एक उचे हवादार पठार पर रहते हैं आप और आपके मित्र तेज पवनो पवन क्या होती है हवा, पवनों का उप्योग कैसे करेंगे, क्या आप पवन को एक संसादन कह सकते हैं, अब कल्पना कीजिए कि आप वर्स 2138 में उसी अस्तान पर रह रहे हैं, क्या आप पवनों का कोई उप्योग कर सकते हैं, कैसे, क्या आप बता सकते हैं कि अब पवन एक म जंगलों में पठारों पर पहाडों पर परवतों पर रहता था और उस समय उसे तेज आंदी की तरह हवाये चलती थी जब पहाडों पर तो उसे काफी प्रेशानी होती थी और उनका अच्छे से उप्योग नहीं कर पाता था लेकिन जैसे जैसे समय बदलता गया तो लोगों हवा का अच्छे से प्रियोग करना सीख लिया और अपने लिए मकान बनाने लगे पके मकानों में रहने लगे और जो घरों की जो बनावर थी वो इस प्रकार से बनाने लगे कि उनसे हवाओं का आधी तूफन का भी जो ज़्यादा कोई खास असर नहीं पड़ेगा और सात इसके बारे में अपने आप लिख सकते हैं इससे आप बिजली निर्मान कर सकते हैं बिद्द। और क्या करेंगे यहाँ पर जो उत्तर लिखेंगे बिद्यारती स्वयम करें तो आप अपने हिसाब से इसका उत्तर लिखेंगे कि किस प्रकार से आप तेज हवाओं का तेज परणु का जूँ है सामना करेंगे और किस प्रकार से उनका सदपियोग कर पाएंगे। आप देख सकते हैं आप एक पत्थर का उप्योग कर सकते हैं यहाँ पर प्रियोग और उप्योगता बताई गई है इस टापू खेलने के लिए यानी खेलोने की तरह और पेपर वेट की भाती कर सकते हैं जब आपके कागज हवा में उड़ते हैं तो आप उनके उपर उस पत्थर को रख सकते हैं, पेपर वेट की भाती उसे रख सकते हैं, एक उपकरन की तरह उसका प्रियोग कर सकते हैं, मसाले पीशने के लिए आपके गरों में हल्दी मिर्ची मसाले जो पुराने टाइम के जो सिलवटे होते हैं उनमें पीशे जाते हैं सिल में तो उसका उपयोग होता है मसाले पीछने के लिए अपने बगीचे कमरे को सजाने के लिए भी आप पत्थरों पर विभिन परकार के कलर या पैंटिंग से बना सकते हैं सजावट का सामन बना सकते हैं और बोतल को पत्तरों का उपयोग कर सकते हैं तो इसी प्रकार से आप टहनी का गत्ते का और और क्या बता रहा है यहाँ पर टहनी और गत्ते का प्रियोग भी कैसे करेंगे या फिर एक किसी पत्ते का प्रियोग कैसे करेंगे क्योंकि पत्तर का प्रियोग तो आपको बता दिया गया है बेक से तो बच्चो इस प्रस्णि के साथ ही यहाँ पर इस पार्ट से समंदित प्रस्णि के उतर समापत होते हैं मिलते हैं फिर अगले पार्ट में आप लगातार देखते रहें वीडियो और जुड़े रहें हमारे साथ और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब न झाल